हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संध्या, स्वागत है आपका shail ki rasoi में। आज हम बनाने वाले हैं फ्रेंड्स एक नई रेसिपी, तो वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा। I hope आपको जरूर पसंद आएगा। और अगर आज की रेसिपी पसंद आए फ्रेंड्स तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा और जो फ्रेंड्स चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए फिर बनाना स्टार्ट करते हैं।
आज मैं आपको बताने वाली हूँ फ्रेंड्स कि आप पपीते के छिलके से अपने पौधों को कैसे हरा भरा रख सकते हैं। तो अभी गर्मियों का सीज़न है फ्रेंड्स और पपीता बहुत मार्केट में आ रहे हैं और ठंडा ठंडा पपीता खाना सबको बहुत अच्छा लगता है। जैसे मार्केट से आप पपीता ले आएँ और फ्रिज में थोड़ी देर के लिए रख दें तो ठंडा ठंडा पपीता बहुत अच्छा लगता है खाने में और शरीर के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है, पेट के लिए, स्किन के लिए। अगर आप पपीता नहीं खाते हैं तो आप पपीता ज़रूर खाइए। मैं तो कहूँगी कि अगर आपके, आपको मतलब रोज़ मिल जाए तो आप रोज़ पपीता खाइए। ये इतना फ़ायदेमंद होता है कि मैं आपको क्या बताऊँ। इसमें बहुत सारे विटामिन्स, मिनरल होते हैं पपीता में। और आप देखेंगे कि कई क्रीम में papaya ऐड किया जाता है, papaya क्रीम, papaya फेशियल होती है, मसाज क्रीम आती है, papaya स्क्रब आती है। बहुत से क्रीम में papaya को ऐड किया जाता है क्योंकि ये स्किन के लिए बहुत अच्छी होती है, स्किन को एकदम स्मूथ बनाती है, चमकदार बनाती है। तो आप पपीता ज़रूर खाएं, पपीता ज़्यादा महंगा भी नहीं आता और ये आपको आसानी से मिल जाएगा। अगर आप गांव में रहते हैं तो भी मिलेगा आपको, शहर में रहते हैं तो भी मिलेगा, हर जगह पपीता मिल जाता है। तो यहाँ मैंने दो पपीता लिया है और ये पके हुए पपीते हैं। पपीता, कच्चे पपीता के जैसे आप हलवा बना के भी खा सकते हैं। पपीते को आप सलाद के रूप में भी खाइए, जिस रूप में आपको पसंद आए आप खाइए, लेकिन पपीता ज़रूर खाइए। तो सबसे पहले क्या करेंगे कि पपीता को हम अच्छे से धो लेंगे। तो जब भी मार्केट से कोई भी फल लाएं आप या सब्जी लाएं तो उसे सबसे पहले आप काटने से पहले एक बार ज़रूर धो लीजिएगा। तो सबसे पहले क्या करेंगे कि पपीता को हम अच्छे से धो के इसके बाद कट करेंगे और इसके छिलके को हम अलग एक बर्तन में निकाल के रखते जाएंगे। तो जैसे पपीता आप छील के खा रहे हैं तो पपीता आप खा लीजिए और उसके छिलके को बिल्कुल मत फेंकिएगा फ्रेंड्स। आज के बाद जैसे आप फेंक देते हैं तो उसे आप बिल्कुल मत फेंकिएगा। आप अपने पेड़ पौधों को इससे बहुत ही हरा भरा रख सकते हैं क्योंकि आजकल हर एक घरों में गमले में ही पौधे लगे होते हैं। क्योंकि ज़मीन में अगर जो पौधे लगे हैं तो उन्हें तो खाद वगैरह ज़मीन से भी बहुत मतलब मात्रा में मिल जाती है, लेकिन जो गमले में लगे रहते हैं तो उन्हें ज़्यादा देखरेख की ज़रूरत होती है। हमें ऊपर से उन्हें देना पड़ता है, खाद वगैरह चाहे जो भी आप उस, उससे मतलब पौधे को दें ताकि वो हरा भरा रहे। तो मैं आज आपको बताने वाली हूँ कि पपीते के छिलके से आप किस तरह से पौधों के लिए टॉनिक आप बना सकते हैं। यहाँ मैं टॉनिक ही कहूँगी क्योंकि जब भी हम अपने घरों में डालते हैं तो मतलब कुछ दिनों के बाद आप देखेंगे कि पौधे एकदम हरे भरे हो जाते हैं। मैं अक्सर अपने घरों में डालती हूँ जब भी हमारे घर में पपीता आता है। तो चलिए सबसे पहले तो हम पपीता कट कर लेते हैं और कट करने के बाद में इसे मैं अच्छे से छील लेती हूँ और सारे छिलके हमें एक बर्तन में रखते जाना है। तो बस ऊपर से आप हल्के हल्के छिलके आसानी से आप चाकू से निकाल सकते हैं। इस तरह से आराम से छिलके निकल जाते हैं। तो आज के बाद कभी भी आप छिलके मत फेंकिएगा। इसका मैं बहुत ज़बरदस्त आपको उपयोग बता रही हूँ, आप भी खुश हो जाएंगे। आपके पौधे जो पीले पत्ते हो रहे हैं या अच्छे अच्छे से मतलब हरे भरे नहीं दिखते, मुरझाए हुए दिखते हैं, तो आप देखिएगा आपके पौधे एकदम हरे भरे हो जाएंगे, ताज़े से हो जाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने पूरे छिलके उतार लिए। तो इस तरह से छोटे-छोटे छिलके हमें कट कर लेने हैं, मतलब ज़्यादा बड़ा-बड़ा नहीं रखना है। तो ऐसे छोटा-छोटा कट कर लेंगे। अब क्या करेंगे कि एक बर्तन में हम पानी लेंगे और पानी में ये सारे छिलके हमें डाल देने हैं और डालने के बाद में इसे हमें कम से कम 15 से 20 मिनट उबालना है। तो ये देखिए मैं आपको बता रही हूँ फ्रेंड्स कि इस छिलके को जैसे आप फ्रीज में रख दीजिए, एक पॉलीथीन में मतलब डाल के, और इस छिलके का एक टुकड़ा उठाइए और आप अपने चेहरे पर इस तरह से कुछ नहीं करना, बस आप अपने चेहरे को धो लीजिए और धोने के बाद एक टुकड़ा उठाइए और उस टुकड़े से अपने चेहरे पर धीरे-धीरे अच्छे से मसाज कीजिए, मतलब मालिश कीजिए, अच्छे धीरे-धीरे करिए। 10 मिनट आप करिए। 10 मिनट के बाद में आप अपने चेहरे को नॉर्मल पानी से धो लीजिए। आप देखेंगे कि आपके चेहरे में जो है एकदम चमक आ जाएगी और चेहरा आपका एकदम स्मूथ नज़र आएगा। तो आप देख रहे होंगे मैं हाथों पर रगड़ रही हूँ, आप मेरा एक हाथ देखिए जिसके ऊपर मैं इस छिलके को ऐसे ऐसे रगड़ रही हूँ। तो आप एक हाथ को देखिए और मेरे दूसरे हाथों को देखिए, आपको तुरंत अंतर पता चल जाएगा। ये देखिए मैं धो लेती हूँ हाथ को, तो धोने के बाद हाथ एकदम स्मूथ लगता है और एकदम मतलब चमक आ जाता है। तो आप चेहरे पर ज़रूर एक बार इस तरह से पपीते के छिलके को आप रगड़ के देखिएगा, आपका चेहरा जो है एकदम ग्लो करने लगेगा। आपको कोई फेशियल कराने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी फ्रेंड्स। बस आप पपीते के छिलके को अच्छे से रख लीजिए और आप इसे इस तरह से उपयोग कर सकते हैं। आप स्किन पे कर सकते हैं, पेड़ पौधों के लिए कर सकते हैं।
तो अब अगली बार से जब भी आपके घर में पपीता आए तो आप एक बार इस तरह से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप अपने चेहरे पे मसाज करके देखिएगा, उसके बाद आपको पता चलेगा कि ये कितना फ़ायदेमंद होता है। तो एक बर्तन में मैंने पानी ले लिया, अब इसमें डाल देंगे पूरे छिलके और इसके बाद हम गैस के ऊपर चढ़ा देंगे और इसे अच्छे से उबलने देंगे कम से कम 20 मिनट तक। 20 मिनट उबलने के बाद में इसे हमें फिर गैस से हटा लेना है। तो चलिए पूरा छिलका मैं डाल देती हूँ और इसमें हमें कुछ भी नहीं डालना, बस पानी में हमें इस छिलके को डालना है और उबालना है। बहुत ही इजी तरीका है लेकिन बहुत ही पावरफुल है। तो चलिए गैस ऑन कर लेते हैं और इसके बाद इसे चढ़ा देते हैं और अच्छे से उबलने देते हैं। बीच बीच में चम्मच से थोड़ा सा छिलके को ऊपर नीचे कर दीजिएगा। तो इधर गैस के ऊपर मैंने चढ़ा दिया और जब ये अच्छे से उबल जाए, आपको पानी का कलर जो है वो एकदम येलो दिखने लगेगा। तो इसके बाद गैस बंद कर देना है। तो एक बर्तन से ढक देंगे ताकि अच्छे से उबल जाए। तो ये देखिए आप देख रहे होंगे एकदम इसमें उबाल आ रहा है। तो चम्मच से इस तरह से थोड़ा सा ऊपर नीचे छिलके को हमें कर देना है और उसके बाद हम पानी को थोड़ा ठंडा होने देंगे। तो 20 मिनट मैंने छोड़ दिया था। अब इसे हम एक छन्नी से पानी को ऐसे छान लेंगे। छिलके को हम अब अलग रखेंगे और पानी को ऐसे डाल के छान लेंगे। अब आप इस छिलके को फेंक सकते हैं क्योंकि अब इस छिलके की हमें ज़रूरत नहीं है। तो चलिए पानी को पहले छान लेते हैं। आप देख रहे होंगे पानी का कलर आपको हल्का पीला दिख रहा होगा। ये देखिए फ्रेंड्स, तो ऐसे हमें छान लेना है। अब एक गिलास लेंगे और इसमें हम डालेंगे आधा ये पपीते वाला जूस। तो आधा डालेंगे और आधा इसमें हम ठंडा पानी डालेंगे। मतलब पूरा इसमें जैसे पौधे में डालना है तो पूरा यही पानी को हमें नहीं डालना है, इसमें आपको अलग से पानी ऐसे मिक्स कर देना है। आधा गिलास लीजिएगा ये पपीते का जो रस है छिलके का, उसको आधा लीजिएगा और आधा उसमें पानी मिला दीजिएगा। इसके बाद अब इसे हम पौधों में थोड़ा-थोड़ा करके डाल देंगे। तो पानी गरम-गरम नहीं डालना है, एक बात का ध्यान रखिएगा, नहीं तो पौधा जो है आपका सूख जाएगा। पानी एकदम ठंडा होने दीजिएगा, उसके बाद में ही आप पौधों में डालिएगा। तो चलिए अब हम पौधों में डालेंगे। तो मैं आपको दिखा देती हूँ कि किस तरह से हमें पौधे में डालना है। तो थोड़ा-थोड़ा हमें डालना है। तो चलिए पानी को ऐसे हम छू के देख लेंगे पानी ठंडा है या नहीं। गर्म पानी बिल्कुल मत डालिएगा फ्रेंड्स। तो चलिए अब पौधों में हम थोड़ा-थोड़ा डालेंगे। तो आप देख रहे होंगे ये सब मैंने गमले में पौधे लगाए हैं, बहुत सारे तो मैंने डब्बे में लगा दिए हैं। तो थोड़ा-थोड़ा हमें ऐसे डालते जाना है, एकदम ज़्यादा नहीं डालेंगे। जैसे एक गिलास लेंगे तो हम 3-4 गमलों में थोड़ा-थोड़ा डाल देंगे। ये समझिए कि यह पौधों की टॉनिक है, तो हमें थोड़ा-थोड़ा ही इसे हमें डालना है। तो ऐसे थोड़ा-थोड़ा डालते जाएंगे। ये देख रहे होंगे आप फ्रेंड्स, ये डब्बे में लगे हैं। डब्बे को मैंने ऊपर से कट कर दिया है और उसके बाद मैंने लगा दिया है इसमें।
तो जैसे जो तेल वाले डब्बे आते हैं तो आप उसको ऊपर से ऐसे कट करके गमले आसानी से बना सकते हैं। तो ऐसे हमें थोड़ा-थोड़ा हमें डाल देना है। तो ये देखिए सारे पौधे लगे हैं डब्बे में, गमले में सब लगे हैं और सब एकदम हरे भरे हैं। तो इस तरह से आप ज़रूर करके देखिएगा, आपको ज़रूर पसंद आएगा। और अगर आज की ये वीडियो आपको पसंद आए फ्रेंड्स तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा।